नमस्कार, मैं हूँ शरद द्विवेदी और बहुत स्वागत है आपका उस विशेष प्रस्तुति में जिसका नाम है हे प्रभु आनंददाता। प्रभु आनंद के दाता हैं और निश्चित तौर पर आनंद और कहीं हो भी कहाँ सकता है। और प्रभु किसी स्वर्गाश्रम में तो विद्यमान है नहीं, हमारा मन ही वो स्वर्गाश्रम है जहाँ प्रभु विद्यमान है। तो प्रभु हमारे भीतर हैं और सनातन परंपरा में तो यही कहा गया है कि आप और हम ही ब्रह्म भी हैं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण बात है और इस ज्ञान को इस धरा पर अवतरित करने वाली एक अद्भुत व्यक्तित्व ईश्वर, या आप कह लें कि एक ऐसी शक्ति, एक ऐसा व्यक्तित्व जो तमाम उन लीलाओं से युक्त है जो मनुष्य में व्याप्त होती है, चाहे वो नटखट तत्व हो, चाहे वो बुद्धिमानी हो, चाहे वो सौंदर्य हो, चाहे वो सरलता हो, चाहे वो स्थितियों परिस्थितियों को देखकर उनके अनुरूप निर्णय लेने की बात करता हो। तो आपके हमारे मन में एक ही शब्द आता है कि वो तो कृष्ण जैसा ही होगा, योगेश्वर कृष्ण ही होगा। लेकिन बिल्कुल ठीक है, लेकिन यहां हम कृष्ण के साथ राम को भी देखेंगे। जब हम बात कहते हैं, ये प्रश्न हमने पहले भी खड़ा करने का प्रयास किया है और उन्हीं व्यक्तित्व के साथ जिनके साथ इस एपिसोड की यात्राएं अब तक हम तय करते रहे हैं और आगे करेंगे, कि कृष्ण राज्य क्यों नहीं कहा जाता। जब राज्य की कल्पना होती है आदर्श राज्य की, तो राम राज्य ही कहा जाता है। शायद कृष्ण उस तरह के राजा रहे नहीं, उनके साथ एक फकीरी, उनके साथ एक बिंदास तत्व जुड़ा रहा, क्योंकि वो राज्य के पीछे भागने वाले कभी राजा नहीं रहे। राम एक प्रजापालक राजा रहे, इसलिए राम राज्य की कल्पना रही। राम मर्यादाओं से बाहर नहीं गए और कृष्ण को मैं ये नहीं कहूंगा मर्यादाएं तोड़ी उन्होंने, लेकिन उन्होंने ये देखा कि यहां अगर मर्यादा के नाम पर कुछ अधर्म हो रहा है तो उन्होंने उसको कहा कि नहीं, यहां आप कोई भ्रम मन में मत रखिए। लेकिन ये बहुत उलझाने वाली बात है और मेरे जैसा जो व्यक्तित्व है, जो <laughs> इस विषय में बहुत गहराई तक नहीं गया है, उसके लिए ये जोखिम उठाना बिल्कुल उचित नहीं होगा कि वो इस पर आपके संदेह को बढ़ाए या अपने संदेह को आपके सामने प्रस्तुत करके एक भ्रम की स्थिति बनाए। जन्माष्टमी पर यह बहुत स्वाभाविक है कि हम अद्भुत कलाओं के ज्ञाता कृष्ण पर बात करें, उनकी मनमोहक छटा की तरफ चलें। और क्या आकर्षण है कृष्ण में कि डूब जाते हैं। जो लोग वृंदावन और मथुरा जाते हैं वो कहते हैं उन गलियों में आज भी वही आकर्षण है। तो कृष्ण आप तो मायावी हैं, कृष्ण आप तो अद्भुत हैं, आपकी बांसुरी आज भी गूंज रही है वृंदावन की उन कुंज गलियों में।
कहाँ हैं आप, कैसे हैं आप? और लोग कहते हैं कि उन्होंने मथुरा में आपको देखा है। तो जन्माष्टमी पर जबकि हम सब फिर उस मधुर बांसुरी की ध्वनि को सुन रहे हैं और गायों से घिरे उस छोटे से श्याम वर्णी बालक की नटखट लीलाओं से आनंदित हो रहे हैं, तो कृष्ण पर बात करना बहुत समीचीन है, बहुत स्वाभाविक है। और हमारे साथ हैं भगवत गीता के अद्भुत अध्येता मानस मर्मज्ञ प्रोफेसर सुरेंद्र बिहारी गोस्वामी। उनको प्रणाम करते हुए मैं कृष्ण का ये समूचा आख्यान उनके लिए खोलता हूं।
नमस्कार। आपने आज अपनी प्रारंभिक पृष्ठभूमि में बड़ी सुंदर बात रख दी और उस वार्तालाप से, उस चिंतन को छेड़ देने से आ, अब वो जो आनंद की लहरें मेरी तरफ आई, उन्होंने एक नई प्रक्रिया मेरे सामने प्रस्तुत की है।
जी। जी।
तो सबसे पहले तो मैं उस पर चिंतन करता हूँ।
जी।
राम और कृष्ण के मिलन का आपने जो सुंदर दृष्टिकोण रखा है,
हम्म। हम्म।
कृष्ण ने राम राज्य की संस्थापना को पुष्ट करने के लिए अवतरण लिया है।
वाह,
राम राज्य तो संस्थापित है।
ये बड़ी दृष्टि है, बड़ी दृष्टि है।
राम ने जो है, जिस मर्यादा पुरुषोत्तम राम ने जिस राज्य की संस्थापना त्रेता युग में कर दी थी, वो द्वापर आते आते तक कहीं शिथिल हो रही थी।
जी। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस उस राज्य की संस्थापना करने, क्योंकि धर्म राज्य है राम का, राम का राज्य जो है साक्षात धर्म का राज्य है।
हम्म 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 हम्म। धर्म राज्य है।
राम का राज्य त्रेता युग का है, द्वापर युग में कृष्ण आ गए हैं।
हम्म। हम्म।
त्रेता युग तक होता यह था कि जो आसुरी शक्तियां थी, आसुरी शक्तियां, वो आसुरी शक्तियां प्रत्यक्ष आकर सत्य को ललकारती थी, दैवी शक्तियों को ललकारती थी और प्रत्यक्ष युद्ध करती थी।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
रावण प्रत्यक्ष जो है वो उपस्थित होकर असुरों का सम्राट बन करके जो है विश्व विजित होता था और ललकारता था कि कौन है।
हम्म। हम्म।
तब आसुरी शक्तियां प्रत्यक्ष हुआ करती थी।
जी।
जब आसुरी शक्तियां प्रत्येक क्षेत्र में दैविक शक्तियों से पराजित होती चली गई, प्रभु अवतार लेकर उन्हें पराजित करते चले गए, तो द्वापर में आसुरी शक्तियों ने एक बड़ा नया विस्मयकारी स्वरूप लिया।
हम्म।
वो स्वरूप स्वरूप कलयुग में भी का, कालांतर में ये सतत रूप से प्रक्रियाएं जारी है।
हम्म। जी।
उन्होंने क्या किया, बड़े बड़े राजा महाराजा बनकर वो आ गए थे असुर, लेकिन राजा महाराजा बनकर आ गए। कालनेमी जब प्रत्यक्ष था तो हनुमान हनुमत लला ने उनका वध कर दिया था, तो वो कालनेमी कंस बनकर आ गया। कलयुग अपने अंश से दुर्योधन बनकर आ गए।
हम्म हम्म।
आप देखिए तो प्रत्येक जो आसुरी शक्तियों के थे, कोई शंबरासुर बनकर के प्रकट हो गया है, कोई भौमासुर बनकर के प्रकट हो गया है, तो ये आसुरी शक्ति कोई जरासंध बनकर आ गया है। तो ये विशाल साम्राज्य की संस्थापना करने लगे और एक अधर्म का संगठन बना लिया उन्होंने, ये आसुरी शक्तियों ने, और सब राजा महाराजा प्रजा के रूप में आ गए, और तो और पशु के रूप में भी अवतरण ले लिया।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
कोई जो है बछड़ा बनकर आ गया, कोई घोड़ा बनकर आ गया अपनी आसुरी माया से।
हम्म।
अब पृथ्वी जो है वो कहती है मैं इस धरा पर
हम्म।
करोड़ों करोड़ों अरबों अरबों टनों का वार वजन सहन कर सकती हूँ, लेकिन किसी एक पापी के भार से मेरा जो स्वरूप है वो व्यथित होने लगता है।
हम्म। हम्म। जी। संतुलन है, हाँ। वाह।
तो पृथ्वी व्यथित हो गई, पृथ्वी व्यथित हो गई तो उन्होंने अपने अवतरण के लिए पुकार लगाई।
हम्म।
तो चूंकि उस समय राम राज्य की स्थापना थी, राम राज्य वर्तमान तक भी चल रहा है।
हम्म।
राम राज्य अनादि अखंड अछेद अभेद है, कल भी था, आज भी है, कल भी रहेगा।
हाँ जी, बहुत सुंदर बात, वाह,
क्योंकि राम राज्य जो है, आपको प्रतीक्षा राम राज्य की ही है, जहां कोई भेद ना हो, जहां केवल प्रेम हो, जहां लोकतंत्र जो है नित्य करता हो, जहां पर जो है प्रजा का प्रत्येक व्यक्ति महत्वपूर्ण हो, किसी घर में धन का अभाव ना हो।
ठीक बात है, ठीक बात, हाँ, कोई भेद ना, हम्म। बहुत बढ़िया, बहुत, क्या बात है, वाह, यही यही है, बिल्कुल ठीक जी,
जब ये सब अभाव होने लगे तो उन्होंने परमात्मा को आवाज लगाई कि परमात्मा ये सब अभाव हो रहा है, लोग संग्रहण करके रख रहे हैं, लोग छीन रहे हैं, लोग कपट कर रहे हैं, लोग लंपट हो गए हैं, ये आसुरी शक्तियां आ गई हैं।
हम्म। छीन रहे,
तो परमात्मा कृष्ण के रूप में अवतरित हुए।
हम्म।
राम के चरित्र की स्थापना करने के लिए उस चरित्र के संदर्भगत उन्होंने लीला की।
हम्म।
तो कृष्ण की लीला है और राम का चरित्र है, दोनों श्याम हैं, दोनों श्याम हैं।
हाँ। हाँ, <laughs> दोनों श्याम है, हाँ हाँ, ठीक बात है।
एक की तीन माताएं हैं तो एक की दो माताएं हैं, एक लीलाधर हैं तो एक मर्यादा पुरुषोत्तम है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
कृष्ण ने क्या लीला की? ये लीला है उन विघटनकारी तत्वों के विनाश के लिए, क्योंकि वो तो स्वयं छद्म रूप धारण करके आए हैं ना।
हम्म।
कंटम नाम चो कंट का, कांटा कांटे को काटता है, फिर दोनों कांटे ही फेंक दिए जाते हैं।
हम्म। हाँ।
आप देखिए, आप रास्ते से चले जा रहे हो और आपके पैर में एक कांटा लग गया, तो आप क्या करेंगे?
कांटा लग गया,
अब वहाँ जंगल का रास्ता है, अरे ये कट कटीले पेड़ का कांटा लग गया, तो आप एक दूसरा कांटा ढूंढते हैं, कोई कांटा पड़ा है क्या? तो दूसरे कांटे से पहले कांटे को निकालते हैं और निकालने के बाद वो जो निकला हुआ कांटा है वो और जिससे निकाला है वो, वो दोनों ही आप फेंक देते हैं।
हम्म।
इसको कहते हैं कंटम नाम चो कंटका।
हाँ।
कृष्ण ने संपूर्ण साम्राज्य की स्थापना की, किसकी?
हम्म।
धर्म संस्थाएं।
हम्म, हम्म।
धर्म को यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवत भारता, तो वो अधर्म को नाश करने के लिए धर्म की संस्थापना कर रहे हैं आपके यहाँ।
ये धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत। हम्म।
तो जब धर्म की संस्थापना उनने देख ली तो उन्होंने अपने कुल का ही विनाश कर दिया।
हम्म, हम्म।
यदुवंशियों को जो है वो कालकलवित करा दिया।
हम्म।
क्यों करा दिया? क्योंकि उनके पास भी अभिमान नामक तत्व आ गया था।
हम्म।
कृष्ण ने सत्ता कभी इसलिए स्वीकार नहीं की क्योंकि सत्ता तो पहले से ही स्थापित है।
बिल्कुल ठीक बात है।
किसने स्थापित कर दी है? मर्यादा पुरुषोत्तम की सत्ता स्थापित है, तो जो मर्यादा में है वो सत्ता में बैठे। अमर्यादित दुर्योधन नहीं बैठेगा, मर्यादित युधिष्ठिर बैठेगा, जो धर्म के अवतरण वाले हैं।
हाँ हाँ, वाह।
वाह।
अमर्यादित दुर्योधन नहीं बैठ सकता सत्ता में, क्योंकि उन्हें मालूम है कि कलयुग आएगा, कलिकाल आएगा।
नहीं बैठ सकता, वाह।
तो अब वो उसका विघटन जो चल रहा है लगातार, तो इस विघटन के उपरांत फिर वो पधारेंगे धर्म संस्थाएं, फिर वो आएंगे यहाँ पर धर्म संस्थाएं, फिर उनकी लीलाएं होंगी यहाँ पर।
हम्म। हम्म। हम्म।
प्रश्न ये है कि क्या कृष्ण वर्तमान में नहीं है क्या जो आएंगे?
हम्म। हम्म। हाँ, बिल्कुल ठीक है जी।
आचार्य शंकर से उनके शिष्य ने एक बड़ा सुंदर प्रश्न पूछा।
हम्म।
उन्होंने कहा देव कौन है?
हम्म। हम्म।
शंकराचार्य से उनके शिष्य ने कहा कि देव कौन है?
देव कौन है? हाँ।
तो आचार्य शंकर ने कहा जो जो मन की जानता है, जो अपने मन की जानता है वो देवता है।
हम्म।
तो शिष्य ने कहा अपने मन की तो मैं ही जानता हूं। तो बोले फिर तू देवता है क्योंकि तेरे अंतर्चित्त में ही तो आत्मदेव बैठे हुए हैं, वही तो कृष्ण है, वही तो राम है। जब तू अपने आप के अंतर मन को जानता है, ध्यान रखिए, अंतर मन की शुद्धता के विरुद्ध किया गया आचरण आसुरी आचरण है।
हाँ जी जी जी।
सुर, सुर बने हैं ना, सुर, जब तक आप सुर में रहते हैं, अर्थात जब तक आप अंतर मन के संवेग के अनुकूल सत्य पथ पर चलते हैं तो आप सुर होते हैं, और जैसे ही आप उसके विरुद्ध आचरण करते हैं आप असुर हो जाते हैं, अर्थात आपकी सरगम कहीं ना कहीं बिगड़ गई है।
सुर और असुर। हाँ। हम्म। हम्म।
तो कृष्ण जब इस संसार में उस सृष्टि में आए तो उन्होंने तय किया कि छद्म का नाश करना है। तो छद्म के नाश करने के लिए लीला करनी पड़ती है, लीला करनी पड़ती है, क्योंकि आप चरित करेंगे तो प्रत्यक्ष करेंगे, लीला करेंगे तो लीला के माध्यम से जब छद्म का नाश हो जाएगा तो स्थापित क्या होगा?
लीला कर। हम्म।
चरित्र। कृष्ण गीता कह रहे हैं, कृष्ण गीता कह रहे हैं, लेकिन अब कृष्ण की लीलाओं में सार ढूंढ रहे हैं।
हम्म।
कृष्ण माखन चुरा रहे हैं, उनको वो ग्वालन जो है, गांव की ग्वालन चोर पुकार रही है, कहाँ गया वो माखन चोर?
जी। हम्म। हम्म।
फिर चित्त चोर हो गए, सभी के चोर हैं आप।
हाँ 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 हाँ।
कृष्ण को समझने के लिए आपको अपने अंतर्चित्त की शुद्धता इसलिए आवश्यक है कि कृष्ण को बहुत सारे लोग, मैंने देखा अलग अलग जगह, एक जगह देखा मैंने कहा बड़ा सुंदर कथा प्रसंग चल रहा है, उन्होंने कहा आज रास है, तो सारे लोग तैयार होकर के पहुंचे, बोले साहब आज तो रास है, आज तो रास है, और तैयार होकर के वो नाचने लगे।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो मैंने कहा साहब ये नृत्य कर रहे हैं, ये क्या है? बोले यही रास है, कृष्ण जी ने नृत्य किया था।
हम्म।
अब देखिए कृष्ण के रास के अर्थ को कोई नहीं समझ पा रहा है।
कोई नहीं समझ पा।
रास पंचाध्यायी के नाम से भागवत में उसकी बड़ी गूढ़ता का वर्णन किया है शुकदेव जी ने अपने यजमान परीक्षित से कि रास क्या है।
हम्म।
कृष्ण को समझने के पहले आप समझ लें, जहां काम तहां राम कहां, और जहां राम तहां काम, और तुलसी कबहू न पाइए रवि रजनी एक ठाम।
काम बिल्कुल ठीक है, वाह वाह।
ध्यान रखिए, तो जहां राम हैं वहां ही श्याम है, क्योंकि इनका उदय होना जो है, एक ने कहा कि भाई ऐसा है, मैं दिन के उजाले में प्रकट होता हूँ मध्यान्ह, तो दूसरे ने कहा रात्रि में भी तो निशाचर भ्रमण करते हैं, तो उन्होंने कहा सूर्य को मैंने सुशोभित किया है, तो बोले तुम जो है चंद्रमा को सुशोभित करो, वो मध्य रात्रि में आते हैं।
बहुत बहुत हम्म। एक जिज्ञासा जो मेरे मन में आपकी बहुत सुंदर अवधारणा को सुनकर बहुत बड़ा आज मुझे एक मंत्र मिला, और मुझे लगता है हमारे जो दो व्यूवर्स हैं लाखों की संख्या में, उनको भी एक मंत्र मिला कि राम और श्याम यानी कृष्ण और राम में कोई भेद नहीं है। भेद दरअसल हमारी दृष्टि में है या हमारी सोच में हो जाता है कई बार। एक प्रश्न जो मेरे मन में आता है, क्योंकि ये तो स्पष्ट हो गया कि दोनों में कोई अंतर नहीं है, कोई भेद नहीं है। राम मर्यादा को धारण करते हुए कई जगह दुखी भी दिखते हैं हमें। जब लक्ष्मण को शक्ति लगती है तो वो एक ऐसे कस्टोडियन की तरह दुखी होते हैं, पिता पितृतुल्य भाई की तरह, कि अब मैं क्या मुंह दिखाऊंगा अपनी माताओं को, लेकर आया था अपने सकुशल अपने भाई को और ये आज ये शक्तिहीन होकर मेरे सामने पड़ा है। लेकिन कृष्ण कहीं पीड़ा में नहीं दिखते हैं पूरी महाभारत में या पूरे जीवन काल में। वो मुस्कुराते हैं। द्रौपदी का चीर हरण है तब भी वो कहते हैं मैं आ रहा हूं, तो तेरी रक्षा करने आऊंगा। अर्जुन द्वंद्व में है तब भी वो मुस्कुराते हुए गीता को उद्घाटित करते हैं। पूरे उनके जीवन में हम अंत में ही देखते हैं जब वो कौटुंबिक कलह की वजह से पीड़ा में आते हैं। क्या इस, इसमें कोई साम्य अंतर है? जी
मैं इसमें इसकी गूढ़ता तो अध्यात्म में बड़े आनंद की है, लेकिन दर्शकों को हम सहज उदाहरण के माध्यम से बताएं।
जी। जी।
वो माता पिता जो जमीन से उठकर संघर्ष करते हुए चले आते हैं और धन के एक एक पाई को जोड़ जोड़ करके धनार्जन करते हैं और अनेक पीड़ाओं को सहकर एक टाइम भोजन नहीं मिला तो अपने बच्चों को दोनों टाइम भोजन कराते हैं, खुद नहीं पढ़ते हैं लेकिन अपने बच्चों को पढ़ाते हैं।
हम्म। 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 बच्चों को
इन सारी प्रक्रियाओं को करते करते वो एक सक्षमता की सीमा पर आ जाते हैं।
जी।
जब वो एक सक्षमता की सीमा पर आ जाते हैं तो उनका पुत्र जो है हमेशा मुस्कुराते हुए घूमता है और खूब पैसे खर्च करता है।
हाँ,
राम ने जिस स्वरूप में चरित्र की रचना की है, उन चरित्र के कारण ही लीलाधारी कृष्ण मुस्कुरा रहे हैं। अरे तुम क्यों शोक कर रहे हो? तुम देखो राम ने तुम्हारे लिए शोक किया था, उस शोक में यह संदेश सन्निहित था। आप भूल रहे हैं, मैंने आपसे ये कहा है आपके चिंतन का सार कि उनके चरित्र को ही अपनी लीलाओं के आवरण में लेते हैं।
बिल्कुल ठीक।
आप कहते हैं कि मैं गृहस्थ हूं साहब, गृहस्थ जीवन की झंझट आप क्या जाने। तो कृष्ण कहते हैं अच्छा तुम गृहस्थ हो तो देखो मुझसे बड़ा गृहस्थ कौन है क्या। सोलह हजार एक सौ आठ रानियों को लेकर के वो गृहस्थी में रहते हैं। नारद प्रत्येक घर में जाकर देख कर आते हैं, प्रत्येक घर में उनको कृष्ण अलग अलग स्वरूपों में कर्म करते हुए दिखते हैं, कर्म करते हुए दिखते हैं, वहां रहते हैं। अब सवाल प्रश्न ये भी उत्पन्न होता है, चूंकि ये समाधि भाषा के शब्द हैं, कृष्ण जो हैं उपासना कांड के अधिष्ठाता हैं, उनकी सोलह हजार ऋचाएं हैं, वो सारी ऋचाएं प्रत्यक्ष हुई हैं। प्रत्यक्ष होकर के भौमासुर ने उन रा, राजकुमारियों का जो है अपहरण कर लिया है, अपहरण करके अपने यहाँ कैद कर लिया है, बंधक बना लिया है। उनका, उनकी जो चारित्रिक और मर्यादा की क्षति इस रूप में हो चुकी है कि दुनिया में लोग क्या कहेंगे, वो तो बंदी हैं, लेकिन बंदी रहकर वो अपने परमेश्वर का ध्यान कर रही हैं कि आप ही हमारे स्वामी हो, आप ही हमारे स्वामी हो।
हम्म।
तो कृष्ण वो लीला भी दिखाते हैं कि सोलह हजार स्वरूप बनाकर, एक सौ स्वरूप बनाकर एक ही क्षण और एक ही मुहूर्त में सबसे विवाह करते हैं, क्योंकि वो योगी हैं।
हम्म।
दुर्वासा से मिलने सखियां जाना चाहती हैं, गोपिकाएं दर्शन करने के लिए गोपी दुर्वासा ऋषि के, और दुर्वासा यमुना चढ़ी हुई है। तो वो कृष्ण से कहती हैं कि प्रभु हमें जाना है वहाँ, आप तो योगी हो, यमुना जी को कह दो, कालिंदी तो आपकी बात मानती हैं, तो हमें रास्ता दे दे। तो कृष्ण कहते हैं कि भाई तुम उनसे जाकर कहना कि कृष्ण यदि अखंड ब्रह्मचारी हो तो मुझे मार्ग दे दो। गोपिकाएं कहती हैं कि कृष्ण जो हैं उनकी तो सोलह हजार सखियां हैं और सोलह हजार एक सौ आठ रानियों के अधिपति हुए हैं, और वो कह रहे हैं कि मार्ग दे दो।
हम्म।
तो वो कहती हैं कि कृष्ण यदि अखंड ब्रह्मचारी हो तो मार्ग दे दो। कालिंदी मार्ग दे देती हैं। वहाँ वो पहुँचते हैं, दुर्वासा ऋषि के पास नाना प्रकार के भोग लेकर पहुँचते हैं। दुर्वासा ऋषि सबका भोग ग्रहण कर लेते हैं, खूब आराम से भोजन कर लेते हैं। बोले महाराज आते समय तो कृष्ण जी ने मार्ग दिखा दिया था, अब जाते समय यमुना कैसे जाएगी? तो बोले अगर दुर्वासा ने अन्न का एक कण न खाया हो तो यमुना जी रास्ता दे देंगी, ऐसा कहना उनसे। तो यमुना मार्ग दे देती है। जब इसका सत्य वो कृष्ण से जानना चाहती हैं तो कृष्ण कहते हैं कि जो आत्मा है वो अनादि अखंड अछेद अभेद है।
हम्म। ओ।
शरीर से मुक्त यदि तुम हो जाओगे तो कृष्ण को समझ जाओगे, और शरीर में रहते हुए यदि उसकी अनुभूति कर लोगे तो तुम कृष्ण को समझ जाओ।
हाँ, हाँ, हाँ। वाह वाह वाह, ये सबसे सुंदर बात है कि जो आत्मा का ब्रह्म स्वरूप है, जो उसका ब्रह्मचर्य है, जो उसका तेज है, जो उसकी पवित्रता है, जो उसकी शुचिता है, जो उसके पालन के मर्म को समझता है, वो किसी से भी मार्ग पा सकता है, चाहे वो फनती हुई कालिंदी हो यानी यमुना जी हो, या फिर कोई नदी या पर्वत क्या हो। कितनी सुंदर बात है। और अगर आप अपने को समझ जाते हैं, अपने को जान जाते हैं अच्छे से, तो भी आप ब्रह्म हैं। आप समझ गए, जैसा शंकराचार्य के शिष्य ने प्रश्न किया कि देव कौन है, तो उत्तर मिलता है उस अद्भुत व्यक्तित्व से जिसका नाम है शंकराचार्य, कि जो अपने भीतर की बातों को समझता है, अपने मन को जानता है, वही देव है। तो वो तत्पर होकर तुरंत कहते हैं, मैं तो जानता हूं मेरे भीतर क्या है। तो बोले तुम भी देव हो, तुम्हारे भीतर भी देव है। बहुत सुंदर बात आज हमने समझी कि कृष्ण ने राम के मूल्यों की स्थापना के लिए ही कार्य किया, क्योंकि राम और श्याम है, राम और श्याम ही है वो। राम का विस्तार श्याम है और श्याम ही राम है। और यही वजह है कि दोनों का स्वरूप एक है, दोनों का कर्म एक है, लेकिन अलग-अलग परिस्थितियों में, जैसा बहुत बखूबी प्रोफेसर गोस्वामी ने कहा कि जब परिस्थितियों ने ही बदला हुआ स्वरूप ले लिया, एक समय प्रत्यक्ष होती थी आसुरी शक्तियां, और जब उन्होंने रूप बदल लिया तो कृष्ण को क्यों नहीं बदलना था अपना रूप और स्वरूप? तो कृष्ण भी बदले। अब जब कंस से भिड़ंत है और वो भी उनके कुटुंब रिश्तेदार ही हैं। जी।
मैं आपसे एक निवेदन करूं, आज के परिवेश में यदि कृष्ण आएंगे तो उनका स्वरूप क्या होगा?
हम्म, हम्म, जी,
आज के जो वातावरण है उसके अनुरूप ही उनका स्वरूप होगा ना।
बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल ठीक, नहीं,
आज के स्वरूप में वो बांसुरी हाथ में लेकर के और बजाते हुए आएंगे तो स्वरूप नहीं होगा।
बिल्कुल सही कहा आपने।
कृष्ण का स्वरूप उस तत्कालिक द्वापर के, द्वापर युग के अनुरूप स्वरूप था।
हम्म,
उद्देश्य जो है राम की संस्थापना थी। दूसरा, कृष्ण अष्टमी को आए, राम नवमी को आए, ये भी एक बड़ा सूचकांक है और दो अंकों का सूचकांक है, क्योंकि युग घट रहा था।
हम्म, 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 हाँ, बहुत बहुत, जी जी, हाँ
आठ और नौ के अंक में एक विशेषता देखें, सत्य कभी घटता नहीं है और असत्य की जो प्रक्रियाएं अनवरत चलने वाली होती हैं उसमें उस न घटने वाले अंक को स्थापना करना है।
हाँ, हम्म, हम्म, जी,
नौ का अंक कैसा है? नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, नौ तीन सत्ताईस, सब में आठ एक नौ, सात दो नौ, छः तीन नौ होगा। और आठ के अंक की विशेषता क्या है? आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस, तो आठ सात छः पाँच चार तीन।
सोलह,
युग में पापों का घटना जारी हो इसलिए कृष्ण आए हैं। युग जो है संपूर्ण सत्य को प्राप्त कर ले और सत्यवान हो जाए इसलिए राम आए।
बिल्कुल। ये हर युग में हर समय, इसीलिए हम उनको देवतुल्य कहते हैं, जो अपने समय की कुरीतियों और बुराइयों के विरुद्ध कोई संग्राम छेड़ते हैं, वही कृष्ण है। तो कभी ये धरती जो मनुष्यों की धरती है, ये कभी भी कृष्ण से वंचित नहीं रही है। कृष्ण आज भी हैं, 2021 में भी हैं। कहीं खड़े मुस्कुरा रहे होंगे कि दो प्राणी, जिसमें एक सनातन परंपरा के अध्येता और उसके मर्मज्ञ हैं, उनके सामने एक नादान सा व्यक्ति जो पत्रकार है, वो अपनी जिज्ञासा सामने रखकर आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है और वो मुस्कुराते हुए कहते हैं कोई बात नहीं, बिल्कुल ठीक है, जिज्ञासा होनी चाहिए, जैसा हमने इसके पहले मुमुक्षुत्व पर बात की है।
राधे।
तो कृष्ण का होना हमेशा आश्वस्ति भरा है, लेकिन कृष्ण ये भी कहते हैं कि कर्म आधारित व्यवस्था ही सर्वश्रेष्ठ है। तो कृष्ण के भरोसे बैठने वाली व्यवस्था नहीं उचित है, क्योंकि कृष्ण भी आपके हमारे भीतर ही हैं। तो बहुत सुंदर बात है कि आपके भीतर का कृष्ण ही प्रखर हो, आपके भीतर वो कृष्ण जो है वो हमेशा विद्यमान रहे, जो मुस्कुराते हुए जीवन रूपी इस महाभारत में बांसुरी भी बजाए और समय आने पर किसी रथ के पहिए को चक्र की तरह धारण करके ये भी कहे कि अगर मुझे क्रोध दिलाया तो मैं नष्ट भी कर सकता हूं और उस तरफ भी बढ़ सकता हूं। लेकिन दोनों ही चीज़ें वो अपने स्वर को नियंत्रित रखते हुए, अपने भाव को नियंत्रित रखते हुए, काल, परिस्थिति और समय को देखते हुए निर्णय करे। शायद यही कृष्ण होना है। बहुत धन्यवाद आपका, बड़ा बड़ा सुंदर आज चर्चा का ये तत्व रहा।
नमस्कार।
अनुमति दीजिए, बहुत शुभकामनाएं आपको Krishna Janmasthami पर, बहुत बहुत शुभकामनाएं सपरिवार आप सभी को। और अगले अंक में एक और विषय को लेकर फिर आपसे भेंट होगी। नमस्कार।